पहले जहां ये लग रहा था कि India Middle East Europe Economic Corridor के फेल होने के पीछे ईरान का हाथ होगा, पर असल में इसके पर्दे के पीछे कतर का बड़ा काम चल रहा था। कतर को हर समय सऊदी ईरान का ही डर सताता रहता था, क्योंकि कतर दोनों देशों के बीच में फंसा एक छोटा देश 27 लाख की आबादी वाला है, जिसमें 8 लाख तो भारतीय हैं। यही वजह है कि अपने आप को ऊपर दिखाने के लिए कतर ने एक ऐसा रास्ता चुना जो आज दुनिया के लिए सरदर्द बन चुका है, क्योंकि अब कतर जो भी आतंकी संगठन है उनके ऑफिस अपने देश में ही बनाना शुरू कर चुका है, जिसमें हमास का तो मेन लीडर अभी कतर में ही बैठा है और वहीं से सारे ऑपरेशन ऑपरेट कर रहा है। इससे आप समझ सकते हैं कि यहाँ खेल क्या हो रहा है। वहीं इस समय कतर इसराइल और भारत दोनों से ही चिढ़ा हुआ है। वजह साफ है, India Middle East Europe Economic Corridor, जिसमें से कतर का बाहर होना ये कतर पचा नहीं पा रहा है, क्योंकि एक बार IMEEC खड़ा हो जाता है तो कतर को कोई पूछने वाला नहीं होगा। वहीं कतर के ऊपर आतंकवाद को समर्थन देना कोई नई बात नहीं है। आज से कुछ समय पहले सऊदी अरब समेत यूएई और कई देशों ने आतंकवाद का समर्थन के आरोप में कतर के साथ अपने रिश्ते ही तोड़ दिए थे। यही वजह है कि इन देशों ने कतर से आने वाले सभी विमानों को रोक दिया था और अपने यहाँ इसकी सारी सेवाएं बंद कर दी थी। और इन देशों ने मिलकर कतर के ऊपर पाकिस्तान के साथ काम करते हुए आतंकवाद को समर्थन करने और इलाके में कट्टरता फैलाने का आरोप लगाया था। और जिस तरह भारत के नौसैनिक अधिकारियों के केस में दिखता है, जहां कतर के पास कोई पुख्ता जानकारी नहीं है, बल्कि यहाँ कतर ने पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी के साथ मिलकर इन झूठे आरोपों में भारतीय सैनिकों को फंसा दिया है। और ये तो कुछ भी नहीं, भविष्य के लिए एक बड़ा रोड मैप तैयार हो रहा था और इतिहास में पहली बार ये देखने को मिल रहा था जहां सऊदी अरब और इजराइल के बीच में बातचीत शुरू हो चुकी थी और दोनों देशों के संबंध सामान्य होने के बेहद नज़दीक पहुंच चुके थे, जिसमें भारत से यूरोप तक जाने वाले आर्थिक गलियारे को ज़मीनी हकीकत बनते देखा जा रहा था। पर इस गलियारे में कतर की कोई भी भूमिका नहीं थी, जिससे कतर काफ़ी चिढ़ चुका था, क्योंकि अगर भारत से लेकर यूरोप तक पहुंचने वाला ये कॉरिडोर अगर बनकर खड़ा हो गया और सऊदी ने इसराइल के साथ अपने रिश्ते सामान्य कर लिए, तो वो समय दूर नहीं जब बाकी मुस्लिम देश भी सऊदी की देखा-देखी में अपने कदम आगे बढ़ाने लगेंगे। फिर ना तो कतर की आतंकवाद की दुकान चल सकेगी, ना ही व्यापार में उसे कोई पूछेगा। तो जिस तरह कनाडा भारत को कोई सबूत नहीं दे पाया, कतर भी ठीक उसी रास्ते पर है। तो यहाँ अब भारत चुप नहीं बैठेगा। भारत कतर को बैठाने के लिए हर तरह की कोशिश में लगा है। भारत नेचुरल गैस के आयात को लेकर एक बड़ा देश है। अब ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ कतर नहीं एलएनजी का ठेका ले रखा हो। तो यहाँ भारत अगर अपनी पर आता है तो वो कतर के पेट पर एक बड़ी लात मार सकता है। और हाल ही में वेनेजुएला और ऑस्ट्रेलिया से भी गैस को लेकर भारत आगे बढ़ रहा है।
आपको बता दें कि भारत अपने कुल एलएनजी आयात का 40 फीसदी कतर से ही मंगवाता है और अगर भारत अपनी पर आ गया तो कतर एलएनजी में एक बार में ही 40 फीसदी हिस्सा खो बैठेगा। फिर पाकिस्तान की बात पर चलना ही कतर भूल जाएगा। और ये तो सिर्फ भारत की बात रही, बाकी देश भी देख चुके हैं कि कतर आतंकवाद का गढ़ बन चुका है और जिस तरह अतीत में अरब देशों ने कतर को घेरा था, अगर वो फिर से होता हुआ दिखाई देगा तो कतर नक्शे से ही साफ होता हुआ दिखाई देगा।